एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की शुरुआत करने वाले हैं हम इंडियन एयरफोर्स से आई एक बड़ी अपडेट से। इंडियन एयरफोर्स के द्वारा एमकेयू का Netro N B three one zero one aviation night vision goggle जो है ये सेलेक्ट किया गया है LCH Prachand हेलीकॉप्टर के लिए। और ये जो नाइट विजन गॉगल्स हैं ये LCH Prachand के जो पायलट हैं इनके नाइट फ्लाइंग को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर देगा। दरअसल इसको पहली बार भारतीय वायुसेना की तरफ से सेलेक्ट किया गया है अपने एडवांस हेलीकॉप्टर के लिए। और डिसीजन अगर हम बात करें तो ऐसे ही नहीं आया है, बल्कि Netro N B three one zero one जो है ये भारतीय वायुसेना का एक पॉजिटिव एक्सपीरियंस का नतीजा है जो कि उन्होंने इनिशियली बी सेवेंटीन हेलीकॉप्टर से प्राप्त किया है। ये हाई क्वालिटी परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी वाले नाइट विजन गॉगल है जो कि भारतीय वायुसेना को ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस कर चुके हैं और यही कारण है कि LCH Prachand में इनका सिलेक्शन हमें देखने को मिला है। Netro N B three one zero one की बात करें तो ये एक cutting edge A N V G है जो कि विशेष तौर पर जो एयरक्राफ्ट पायलट्स हैं इनके लिए विकसित किया गया है। ये एक्सेप्शनल नाइट विजन कैपेबिलिटी को प्रदान करता है और पायलट्स को एनेबल करता है कि वो लो एल्टीट्यूड में भी जो है रात में इफेक्टिवली नेविगेट कर सके और चैलेंजिंग इन्वायरमेंट में जो डिटेक्शन है उसको भी अवॉइड कर सके। ये जो नाइट विजन गॉगल हैं ये एडवांस ऑप्टिक और जेन थ्री इमेज जनरेशन तीन के या gen three image intensifier sensor के साथ आते हैं जो कि सुपीरियर इमेज क्वालिटी को डिलीवर करते हैं। और सबसे खास बात तो ये है कि डार्कनेस में भी जो पायलट है उनको सेफली नेविगेट और मनूवर करने में कि ये काफ़ी ज़्यादा सहयोग प्रदान करते हैं। इनका जो रगेड और वाटरप्रूफ डिज़ाइन है ये और भी इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ा देता है और इसकी रिलायबिलिटी को भी काफ़ी इंप्रूव कर देता है। और LCH Prachand में अब यही हमें देखने को मिलने वाले हैं। सबसे खास बात यह है कि भारतीय वायुसेना जो LCH Prachand है उसकी कैपेबिलिटी को लगातार बढ़ा रही है और साथ ही साथ पायलटों की जो सहूलियत है उसको भी बढ़ाए जाने पर यहाँ विशेष ध्यान दिया जा रहा है। जैसा कि आपको पता है कि भारतीय वायुसेना को तीस सितंबर को उनके नए जो वायुसेना प्रमुख हैं ये मिलने वाले थे और अब ऐसा ही हुआ है। Air chief marshal V R V R Chaudhari sir ने जो कमान है भारतीय वायुसेना की ये air marshal A P Singh sir को सौंप दी है और अब ए पी सिंह सर हमारे नए वायुसेना प्रमुख के तौर पर कार्यभार को संभालेंगे। इससे पहले इस ओकेशन में उन्होंने नेशनल वॉर मेमोरियल में जो हमारे वीर सैनिक वीर गति को प्राप्त हुए हैं इन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करी और उसके बाद जो ट्रेडिशनल वॉक थ्रू है वो हमें वायु वायु भवन में देखने को मिला है। उसके बाद उन्हें सेरेमोनियल गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया है और भारतीय वायुसेना के एयर वॉरियर्स ने उनको सैल्यूट भी दिया। सबसे खास बात तो ये है कि ए पी सिंह सर का जो यहाँ पर नया अभी अपॉइंटमेंट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि ये वो इंसान है जो तेजस प्रोग्राम से काफ़ी ज़्यादा संलग्न रहे हैं और इन्होंने कई अवसर ऐसे आए जब तेजस प्रोग्राम का समर्थन करते भी ये नजर आए थे। और आपको याद होगा अभी हिस्टोरिकल जो एक फ़्लाइट हुई थी जहां पर तीनों सेना के जो वाइस चीफ हैं उन्होंने तेजस में उड़ान भरी थी, तो उस फॉर्मेशन को भी लीड एपी सिंह सर के द्वारा ही किया गया था। ये काफ़ी हद तक तेजस के समर्थक माने गए हैं और इन्होंने जो इंडिजिनस प्लेटफॉर्म है इनको इंडक्ट करने के लिए हमेशा समर्थन अपना दिया है। और इसीलिए एक्सपर्ट सब ये मानते हैं कि इनके इस नए टेन्योर में ये हम ये आशा कर रहे हैं कि भारत में जो वायुसेना के अंदर इंडिजिनस कैपेबिलिटी है ये ना सिर्फ बूस्ट होती दिखाई पड़ेंगी, बल्कि जो लॉन्ग पेंडिंग प्रोग्राम है इनको भी एक बड़ा ब्रेक थ्रू मिल सकता है। जैसे कि अगर हम बात करें भारतीय वायुसेना को तेजस मार्क वन ए का इंतजार है, इसके अलावा तेजस मार्क टू भी अंडर डेवलपमेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि जो M R F A programme है यानी multi role fighter aircraft programme है, उससे भी इनका नाम जोड़कर देखा जा रहा है। और संभावित है कि इन्हीं के कार्यकाल में हमें जो M R F A programme है वो क्लियरेंस को प्राप्त करता दिखाई पड़े, क्योंकि अभी वो सी सी एस अप्रूवल का इंतजार कर रहा है या सॉरी एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी का इंतजार कर रहा है। एक बार जैसे ही एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी मिल जाएगी तो तुरंत उसके बाद जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है ये इशू किए जाएंगे और शायद संभावित है कि इसी फाइनेंशियल ईयर में हमें एम आर एफ ए से जुड़ी कोई बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है। जैसा कि आप सबको पता है कि भारत वो देश है जिसे एक लंबे समय तक रक्षा आयातक के तौर पर जाना गया था, लेकिन अब ये एक छवि रक्षा निर्यातक के तौर पर ज़्यादा प्रभावी हो रही है। और इसी क्रम में एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है मोरक्को से, जहां पर Kingdom of Morocco की रॉयल आर्म फोर्सेस के द्वारा जो है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ एक डील को साइन किया गया है, जहां पर Wheeled Armoured Platform जिसका निर्माण टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के साथ किया जाता है, इनके लोकल प्रोडक्शन की बात की गई है। अगर हम टाटा एडवांस सिस्टम के इस प्लेटफॉर्म की बात करें तो ये एट बाई एट प्लेटफॉर्म है जिसे jointly Tata advance system, DRDO और Tata Motors के द्वारा विकसित किया गया है। और अब इस एग्रीमेंट के अंतर्गत ये जो व्हीकल है इसका जो असेंबली है ये मोरक्को में की जाएगी और ये एक एग्रीमेंट के अंतर्गत होगा जो कि गवर्नमेंट ऑफ मोरक्को के साथ साइन होगी। दरअसल ये एक बड़ा माइलस्टोन है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के लिए, क्योंकि ये अब विदेशों में भी काम करने वाले हैं। अगर हम प्रोडक्शन फैसिलिटी की बात करें तो ये अगले बारह महीनों में ऑपरेशनल हो जाएगी। और अब यहाँ पर जो टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड है ये अफ्रीकन कंट्रीज़ में भी अपना पैर जमा चुका है और ऐसा कयास लगाया जा रहा है कि आने वाले भविष्य में हमें एक के बाद एक जो Wheeled Armoured Platform है इनके ऑर्डर्स मिलने शुरू होंगे। अब अगर हम Wheeled Armoured Platform की बात करें तो ये एक एट बाई एट व्हीकल है जिसे अलग अलग यूज़ में अलग अलग ऑपरेशनल नीड के हिसाब से मॉडिफाई किया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें भारतीय थल सेना की तो वो तो इंटरेस्टेड हैं ही, लेकिन हमारे जो पोटेंशियल बायर्स हैं वो भी इसको लेकर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। आपको बता दें कि एक खुशखबरी भारतीय थल सेना से भी है। कुछ सोर्सेज के द्वारा ये कहा गया है कि भारतीय थल सेना ने स्ट्राइकर वर्सेस वैप को लेकर के कुछ नई रणनीति बनाई है, जहां पर उन्होंने पहले जो प्राथमिकता देने की बात की है वो इंडिजिनस प्लेटफॉर्म्स को देने की बात की है। और अगर किसी स्थिति में ये जो इंडिजिनस प्लेटफॉर्म है ये रिक्वायरमेंट्स को पूरा नहीं कर पाते तो उसी विशेष स्थिति में भारतीय थल सेना फिर जो विदेशी ऑप्शंस है इनके तरफ देखेगी, अन्यथा भारतीय थल सेना जो स्वदेशी प्लेटफॉर्म है इनसे ही अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करेगी। और ये चीज़ अब स्पष्ट है और हम आशा करते हैं कि हमें कोई बड़ी खबर सुनने को जल्द ही मिले।
हमारी अगली बड़ी अपडेट आ रही है तेजस मार्क टू को लेकर के। आईडीआरडब्ल्यू की रिपोर्ट में ये बताया गया है कि तेजस मार्क टू का रोल आउट हमें 2026 के मार्च तक देखने को मिलेगा और इस रिपोर्ट के बाद से डिफेंस के गलियारे में एक नई डिबेट ट्रिगर हुई है। तो ये जानते हैं कि क्या वाकई इसमें कुछ चौंकने लायक था या इसमें कुछ नई चीज़ बताई गई, क्या वाकई तेजस मार्क टू डिले हो गया है? तो आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। आपको हम बता दें कि प्रबला चंदन वीके सर, जो कि director of avionics and weapon system है एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी में, उन्होंने कहा था कि ये जो पहला प्रोटोटाइप है इसको रोल आउट होने में 18 महीने का समय लगेगा फंड्स को इशू करने के बाद, यानी कि तकरीबन ये मान के चलिए कि ये मार्च 2026 तक की टाइमलाइन होती है। अब यहाँ पर ये एचएएल की ऑफिशियल रिपोर्ट नहीं है, ना ही ये आडा की ऑफिशियल रिपोर्ट है, ये मीडिया सोर्सेज से बातें सामने आई हैं। और आपको बता दें कि तेजस मार्क टू का जो रोल आउट है वो ऑलरेडी 2025 के मध्य अंत तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है या वर्स्ट के सिनेरियो में 2026 की शुरुआत में एक्सपेक्ट किया जाएगा। तो इसमें ऐसा कुछ भी चौंकने लायक नहीं था जिससे हम आश्चर्यचकित हो जाएं। इतना पता है कि 2026 में इसकी पहली उड़ान हो जानी है और ये चीज़ होके रहेगी। इसके लिए जो कार्य है वो ऑलरेडी शुरू हो चुका है। ऑलरेडी जो तेजस मार्क टू के फ्यूजलाज और दूसरे कंपोनेंट है ये असेंबली लाइन में आ चुके हैं और जो कार्य है वो लगातार चल रहा है। इसमें कोई डिले अब देखने को नहीं मिलेगी और टारगेट तो यही रखा गया है कि 2029 तक इसको प्रोडक्शन में उतार दिया जाएगा। अब यहाँ पे कुछ लोगों के मन में प्रश्न है कि इंजन डील तो हुई नहीं, तो इंजन कहाँ से आएंगे? तो आपको बता दें कि पहले ही हमारे पास रिजर्व एफ फोर वन फोर इंजन आ चुके हैं जिनका इस्तेमाल तेजस मार्क टू और एमका मार्क वन के प्रोटोटाइप डेवलपमेंट फेज में किया जाएगा। और इंजन डील जो कि संभावित है इस वर्ष के अंत तक फाइनलाइज हो जाएगी, तो अगले तीन वर्षों में जो इंजन है वो भी मिलने शुरू हो जाएंगे। यानी तेजस मार्क टू के प्रोडक्शन से पहले ही जो इंजन अवेलेबिलिटी है वो हमारे पास मौजूद रहेगी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।